Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो शेयर करने वाली हूँ, वो भी है रेसिपी का। यदि आपको इस रेसिपी में कोई कंफ्यूजन हो, कुछ पूछना हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं इसका रिप्लाई जरूर दूंगी। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं सहजन की फली की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। इसे डोमेस्टिक नाम से भी जाना जाता है और बहुत ही अच्छी बनती है और ये हमारे शरीर के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। और जो आज मैं जो तरीका बताने वाली हूँ ना, बहुत ही यूनिक सा तरीका बताऊँगी और इस तरीके से आप बनाओगे ना तो इस सब्जी के आप भी हो जाओगे दीवाने। एक बार मेरे बताए तरीके से आप बना के खाइएगा। और इस तरह से आपको ना ही ज़्यादा छोटे टुकड़े करने हैं ना ही ज़्यादा बड़े करने हैं। इस तरह से मीडियम साइज़ के टुकड़े करके इनके छिलके निकाल लेना है और फिर इनको धो लेना है, अच्छे से धो लेना है। और फिर बाद में इसको ड्राई होने के बाद में ही आपको इसकी रेसिपी बनानी है। तो ये बिल्कुल ड्राई हो जानी चाहिए। और उसके बाद में मैंने दूसरे बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर लिया है और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि आगे मैं इसका क्या करने वाली हूँ आपको आगे बताऊंगी। तो गाइज़ मेरे बताए तरीके से आप सब्जी बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार की बनने वाली है। जिसको पसंद भी ना होगी ना उनको भी पसंद आने लगेगी। तो इधर मैंने छील के सहजन की फली अलग से रख दी है और इधर ले लिया मैंने चटनी का जार, उसमें दो मैंने हरी मिर्ची ली है, दो टमाटर लिए हैं और एक कच्ची आमी ली है। इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। कच्ची आमी से खट्टापन आता है ना, उससे और ज़्यादा मज़ेदार की ये बनती है। और अब इसमें हमने डाल देनी है लहसुन की कलियाँ। लहसुन की कलियाँ मैंने नौ से दस के अलावा ली थी, तो इतनी तो आपको लेनी ही लेनी है। और इसमें और जो हम चीज़ें डालेंगे, जो भी हम इसमें चीज़ डालने वाले सभी आपको घर में अवेलेबल मिल जाएगी। कच्ची आमी इस टाइम चल ही रही है, यदि आपके पास कच्ची आमी ना हो तो अमचूर डाल दीजिएगा, लेकिन खटाई ज़रूर डालिएगा। और ऊपर से आपको डाल देना है जीरा, तो जीरे से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो जीरा ज़रूर डालिएगा। और अब इसमें मैं डालने वाली हूँ राई। तो राई जैसे हम खाते हैं ना, जैसे साउथ इंडियन जो रेसिपी बनती है उसमें राई का तड़का, कड़ी पत्ते का, इनका बहुत ज़्यादा लगता है, तो वो बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो इसमें मैंने थोड़ी सी राई डाली है, इसकी जगह आप सरसों के दाने भी डाल सकते हो, सरसों तो सरसों के दाने डाल दीजिएगा। तो ये चीज़ें मैंने इसमें डाल दी हैं। तो ये सब चीज़ें जो डाली है ना वो आपको आराम से अवेलेबल मिल जाएगी। और थोड़ा सा हल्का सा पानी डालना है ता, ताकि हम इसको पीसे तो बिल्कुल बिल्कुल बारीक सा पीस पाए। ये दरदरा सा नहीं पीसना आपको, बिल्कुल बारीक सा चिकना सा पेस्ट करना है, तो अच्छे से पीस लेना है। इधर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई में डालना है ऑयल। तो ऑयल आप कोई सा भी डाल लीजिएगा, मैं खाने वाला सरसों का तेल डालूंगी इसके अंदर। तो सरसों के तेल में है ना ये सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार की बनती है। तो इसमें मैं डालने वाली हूँ सरसों का तेल। तो सरसों का तेल थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में जाएगा, क्योंकि हम इसमें सहजन की फली भी थोड़ा फ्राई करेंगे। तो से, से फ्राई करते हैं ना, सेलो फ्राई करते हैं तो उससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो सेलो फ्राई करना ऑप्शनल है, यदि आपको पसंद है तो करिएगा, ना पसंद हो तो स्किप कर दीजिएगा। लेकिन मैं इसको फ्राई करने वाली, इससे बहुत ही मज़ेदार की सब्ज़ी बनती है।
तो इस टाइम आपको डाल देनी है सहजन के फली और सहजन की फली डालो ना, उससे पहले आप में इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। पानी थोड़ा सा भी रहता है अंदर, वो छींटे लगते हैं, तेल के छींटे लगते हैं, तो इसलिए इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। कोई कॉटन का कपड़ा लीजिए, मैं अच्छे से इन फलियों को पोंछ लीजिए धोने के बाद में, तो पानी का छींटा इसमें नहीं रहना चाहिए। और इनको फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा ये कलर सा चेंज होने लगे जब तक इनको फ्राई कर लिया है मैंने, तो इससे बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ जाएगा सीजन की फलियों में, टेस्ट भी बहुत ही अच्छा सा आ जाएगा। तो एक बार मेरे बताए तरीके से आप ये सब्ज़ी बना के देखिएगा, आपको बहुत ही मज़ेदार की लगने वाली है। तो ये मैंने सेजन की फलियों को निकाल लिया है अलग से। अब हम इसमें इसी ऑयल में तड़का देने वाले हैं। तो इसमें सबसे पहले मैंने डाला है जीरा, तो जीरा डाल देना है और फिर ऊपर से राई डाल देनी है। जीरा मैंने एक चौथाई चम्मच डाला है और एक, एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें राई डाली है और थोड़ा सा सौंफ डालिएगा, एक चौथाई चम्मच इसमें सौंफ डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट इससे आता है। तो सौंफ मेरे मैं जैसे बताया उसके अकॉर्डिंग ज़रूर डाल के देखिएगा। और फिर इसमें मैंने कड़ी पत्ते डाल दिए हैं। तो कड़ी पत्ते आप सभी को पता है कि साउथ इंडियन ज़रूर सभी सब्जियों में यूज करते हैं और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होते हैं और बहुत ही टेस्टी सब्जी भी लगती है। आपके हार्ट के लिए भी बहुत ही अच्छे होते हैं कड़ी पत्ते, तो आपके घर में हो तो ज़रूर डालिएगा। और ऊपर से मैंने डाल दिया है एक प्याज लंबे लंबे स्लाइस में कट किया हुआ, तो इस तरह से एक प्याज आपको डाल देना है। तो प्याज और ऊपर से हरी मिर्च डालना चाहो तो हरी मिर्च डाल दीजिएगा, लेकिन मैंने एक प्यूरी बना रखी है उसमें हरी मिर्च ऑलरेडी मैंने डाली हुई है। यदि आपको ज़्यादा तीखा पसंद आए तो आप इस टाइम भी हरी मिर्च डाल सकते हो। अब सूखे मसाले, ड्राई मसाले डाल देंगे। एक टेबल स्पून इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून इसमें डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर और वन टेबल स्पून ही हम इसमें नमक डालेंगे। तो आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग मसाले डालिएगा। और अब जो भी हमने इसमें सब चीज़ें टमाटो क्या जैसे कच्ची आमी सब डाली थी, इसमें सब मसाले डाले, तो वो इसमें मैंने प्यूरी इसमें डाल दी है। और मसाले के मसाले पहले डालिएगा, फिर आप ये डालेंगे। इससे क्या होगा, इससे होगा कि ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। कलर जो आता है ना, मसालों का कलर बहुत ही अच्छे से आता है सब्जी में, तो ये करने से। तो इसमें थोड़ा सा मैंने पानी हल्का सा डाल दिया है और अब इसको ढक के थोड़ी देर के लिए पाँच मिनट के लिए स्लो गैस पे आपको पका लेना है। मैं इंडक्शन पे बना रही हूँ, आप गैस पे बना रहे हो तो बिल्कुल स्लो गैस रखिएगा। तो ये देखिए गाइस, ये मसालों में जाली सी पड़ चुकी है, ऊपर आ गया है ऑयल और जाली पड़ गई। इसका मतलब ये है कि हमारे मसाले बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। तो मसाले बहुत ही अच्छे से पकते हैं ना और इस तरह से जाली से पड़ जाती है, तो इसका मतलब समझिए कि आपकी सब्जी बहुत ही टेस्टी सी बनने वाली है। तो अब ये थोड़ा सा इसको चला लिया है और अब हम इसमें डालने वाले हैं हम सहजन की फली। तो ये फ्राई की हुई सहजन की फली इसमें डाल देनी है इस टाइम। और अब आपको क्या करना है, सहजन की फलियों को ना अच्छे से इसमें मिला देना है। जो आपकी ग्रेवी है ना इसमें बन रखी है उसमें अच्छे से लिपेट देना है सहजन की फलियों को, ताकि इसके ऊपर अच्छे से ये पूरा मसाला अच्छे से कोट हो जाए, अंदर तक इसका टेस्ट आ पाए। तो ये अच्छे से मैं इस पर कोट कर दे रही हूँ और अच्छे से कोट हो जाएगी ना तो पूरे मसाले अच्छे से लिपट जाएंगे, तो बहुत ही मज़ेदार की ये सब्जी बनेगी। ये फली भी बहुत ही टेस्टी लगेगी।
तो इसे अच्छे से मसाले लिपेटने के बाद में मैं क्या करूँगी, थोड़ी देर के लिए मतलब चार से पाँच मिनट के लिए इसको ढक के पका लूँगी, ताकि ये अच्छे से अंदर तक इसके मसाला जा पाए और थोड़ा सा भुन जाएगी नहीं मसालों के साथ तो और भी ज़्यादा टेस्टी ये बनेगी। तो मैंने अच्छे से मसाले लिपेट लिए हैं और अब हम इसको पाँच मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। बिल्कुल स्लो गैस होनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा तेज़ कर दोगे तो मसाले जल जाएंगे, नीचे लग जाएंगे तले पे। तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसको ढक के पका लिया है और पाँच मिनट बाद में इसको चेक करेंगे। तो ये पाँच मिनट हो गए हैं और पाँच मिनट बाद में मैं देख रही हूँ तो हमारे सहजन की फलियाँ है ना बहुत ही अच्छे से भुन चुकी है, मसालों के साथ भी बहुत ही अच्छे से भुन चुकी है। तो मसालों का टेस्ट भी बड़े अच्छे से चला जाता है और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो ये हमारी भुन गई है, हमारा मसाला भी बड़े अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी आपको कैसे डालना है, जैसे आप तरी वाली ज़्यादा खाना पसंद करते हो तो उसके अकॉर्डिंग डालिएगा, यदि आप सूखी खाना पसंद करते हो तो उसके अकॉर्डिंग डालिएगा। लेकिन मैं थोड़ी तरी वाली बना रही हूँ। तरी वाली से क्या होता है कि जैसे हम, जैसे हम चावल खाते हैं, राइस खाते हैं तो उसके साथ भी खा सकते हैं, उसके साथ बहुत ही मज़ेदार की सब्ज़ी बन लगती है जब हम खाते हैं। तो आप राइस के साथ खाइए या चपाती के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी ये सब्ज़ी लगती है। तो इसमें मैंने करीबन दो गिलास के लगभग पानी डाला है। तो इस ये इतना काफ़ी है, इतना पानी मैंने इसमें डाल दिया है ताकि ये तरी वाली सब्ज़ी बन जाए। तो इसमें मैंने इतना पानी डाला है, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, आपको जैसी पसंद हो उसके अकॉर्डिंग रखिएगा। तो ये मैंने पानी डाल दिया है और अब इसको ढक के पका लेंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए स्लो टू मीडियम गैस पे, ताकि ये पूरी ग्रेवी और पूरी सब्जी अच्छे से अंदर तक पक जाए और इसके मसाले अच्छे से सहजन की फलियों में चला जाए। तो दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये हमारी सब्जी का आप कलर देख सकते हो और इसका ऑयल अलग ही सेपरेट नज़र आ रहा है और बहुत ही अच्छा सा कलर आया हमारी सब्जी का और बहुत ही मज़ेदार की सब्जी बनी है गाइस। अब इसमें हम क्या डालने वाले हैं, इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा सांभर मसाला। ऑप्शनल है, यदि आप डालना चाहो तो डालिए, नहीं कि ऐसे भी बहुत ही मज़ेदार की सब्जी बनी है। मैं सांभर मसाला इसलिए डाल रही हूँ ताकि सांभर जैसा इसमें थोड़ा सा टेस्ट आ जाए, तो इसलिए मैं डाल रही हूँ। जब हम राइस के साथ खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी ये सब्जी लगेगी। तो यदि आप डालना चाहो तो डालिएगा, नहीं कोई ज़रूर नहीं है। सांभर मसाला मैं इसमें डाल रही हूँ, आप इसकी जगह गरम मसाला भी डाल सकते हो। तो ये मैंने थोड़ा सा सांभर मसाला डाल दिया है, हाफ टेबल स्पून डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। तो इसको चेक करके देख देख रही हूँ कि हमारी सब्ज़ी अच्छे से पकी है कि नहीं पकी है। तो ये बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है, फलियाँ बिल्कुल अच्छे से पक गई है, कच्ची बिल्कुल भी नहीं रही है। तो ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। तो आप इसको सर्व करिए एक बाउल में और इसको आप एंजॉय करिए जैसे आपको पसंद हो। जैसे आप जैसे भी राइस के साथ खाना पसंद करते हो या चपाती के साथ खाना पसंद करते हो, जैसे भी आपको खाना पसंद हो उसके अकॉर्डिंग डालिए और खाइए। बहुत ही मज़ेदार की लगती है, गरम गरम सर्व करिए, बहुत ही अच्छी ये बन के रेडी हुई है और बहुत ही टेस्टी लगती है गाइस। और मेरे बताई तरीके से आप एक बार बनाइएगा और खाइएगा। और आपको मेरी वीडियो और या रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा। और मेरे यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। और हाँ, आप ही मेरे वीडियो कौन से देश, कौन से शहर, कौन से गांव या कौन सी सिटी से देख रहे हो ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आपके कमेंट को रीड कर सकूं और मुझे पता चल सके कि मेरे वीडियो कहां कहां तक पहुंचे जा रहे हैं, कहां कहां तक देखे जा रहे हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye and take care.